हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Upchar Nuskhe में। हम Upchar Nuskhe चैनल में रोजाना एक लेटेस्ट वीडियो अपडेट करते हैं। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप Upchar Nuskhe चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को क्लिक करें, जिससे आपको हमारे द्वारा अपलोड की गई वीडियो सबसे पहले देखने को मिले। हथेली की इन रेखाओं से जानें कितने अधिक भाग्यशाली हैं आप। हस्तरेखा विज्ञान एक ऐसा विज्ञान है जिसमें हाथ की रेखाओं का गहन अध्ययन किया जाता है। हाथों की रेखाएं भाग्य, समृद्धि, जीवन और स्वास्थ्य के बारे में काफी कुछ बताती हैं। ज्योतिष शास्त्र में बताया गया है कि व्यक्ति की हथेली जिस स्थान से शुरू होती है वहां पर कुछ रेखाएं होती हैं। इन रेखाओं को मणिबंध रेखा कहते हैं। किसी के हाथ की मणिबंध रेखा का अध्ययन कर उसके भाग्य के बारे में काफी कुछ जाना जा सकता है। आज हम आपको हथेली की मणिबंध रेखाओं के बारे में बताएंगे, तो आइए जानते हैं हथेली में स्थित मणिबंध रेखा व्यक्ति को किस तरह से भाग्यशाली बनाती है। मणिबंध रेखा का स्पष्ट होना। समुद्र शास्त्र अनुसार किसी की हथेली में मणिबंध रेखा स्पष्ट और साफ सुथरी होना उसके भाग्यशाली होने का सूचक होती है। कहा जाता है कि यदि हथेली में मणिबंध रेखाएं स्पष्ट हो तो ऐसे व्यक्ति का भाग्य बहुत ही अच्छा होता है। ऐसा व्यक्ति जीवन में खूब तरक्की करता है। वहीं अगर ये रेखाएं जंजीर नुमा होती हैं तो व्यक्ति को जीवन में छोटी बड़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। मणिबंध रेखा पर गेहूं की आकृति बनना। हस्तरेखा विज्ञान कहता है कि यदि किसी व्यक्ति की हथेली में मणिबंध रेखा पर गेहूं के समान आकृति बनती है तो इस तरह के चिन्ह का बनना बहुत ही शुभ माना जाता है। वहीं अगर किसी की हथेली में मणिबंध पर द्वीप का चिन्ह होता है तो कहते हैं कि ऐसे व्यक्ति को जीवन में संघर्ष का सामना करना पड़ सकता है। मणिबंध रेखा से निकलकर एक रेखा ऊपर की ओर जाना। हस्तरेखा विज्ञान के अनुसार कहा जाता है कि जिन लोगों की हथेली में मणिबंध रेखा से निकलकर कोई रेखा ऊपर की ओर जाती है तब इसे बहुत ही शुभ माना जाता है। कहते हैं कि ऐसे व्यक्ति की जीवन में सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। मणिबंध रेखा का ये योग काफी भाग्यशाली माना गया है। मणिबंध से एक रेखा शनि पर्वत तक जाना। कहते हैं कि जिन लोगों की हथेली में मणिबंध रेखा से निकलकर एक रेखा शनि पर्वत तक जाती है तब यह बहुत ही अच्छा संकेत माना जाता है। कहते हैं कि ऐसे व्यक्ति को जीवन में अचानक ही धन की प्राप्ति होती है। ऐसे लोगों को अपने जीवन में मेहनत से ज्यादा अपने भाग्य से धन मिलता है। भाग्य रेखा से निकलकर एक रेखा सूर्य पर्वत तक जाना। हस्तरेखा विज्ञान अनुसार कहा जाता है कि जिन लोगों की हथेली में भाग्य रेखा से निकलकर एक रेखा सूर्य पर्वत तक पहुंचती है तब ऐसे व्यक्ति को समाज में काफी अधिक मान सम्मान प्राप्त होता है और आर्थिक मामलों को लेकर ऐसे व्यक्ति बहुत ही अधिक भाग्यशाली होते हैं। हथेली में एम की आकृति बनना। हथेली में एम की आकृति का बनना हस्तरेखा विज्ञान अनुसार ऐसा निशान बनना बहुत ही कम लोगों की हथेली में देखने को मिलता है। कहा जाता है कि जिनकी भी हथेली में जीवन रेखा, भाग्य रेखा और मस्तिष्क रेखा मिलकर एम का निशान बनाती हैं, तब ऐसे व्यक्ति 35 वर्ष की आयु से लेकर 55 वर्ष की आयु तक खूब धन कमाने के साथ ही बहुत अधिक नाम भी कमाते हैं। अपने ऐसे लोग अपने कर्मों से समाज में खूब मान सम्मान हासिल करते हैं।
दोस्तों, अगर आपको हमारे द्वारा दी गई ये सभी जानकारियाँ पसंद आई हों तो आप Upchar Nuskhe चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें।